Like, subscribe and press the bell icon.
जय श्री राम। आज हम सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन है। हमें क्वेश्चन जो है स्क्रीन से देखकर लिखना नहीं है, डायरेक्ट सोल्यूशन करना है। 55 और 45 मतलब 100 हो जाएगा तो हमें वन मिल जाएगा। 200 और 100 300, 87 और 23 हो जाएगा 110, मतलब 410 और एक 411 हो जाएगा ये। और ये इधर आकर 11 का स्क्वायर होता है 121। और किसी भी नंबर को अगर हमें फाइव से डिवाइड करना है तो दो से बस गुणा कर दीजिए, तो बारह दूनी चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस, तो ये हमारा जाएगा। अब आराम से आप इसे माइनस कर सकते हैं। तो इस तरह से जल्दी करना है, हमें लिखना नहीं है क्वेश्चन। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा टू फोर्टी टू हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए जैसे two hundred plus one hundred three hundred, eighty seven और ट्वेंटी थ्री हो गया वन हंड्रेड टेन, मतलब चार दो चार सौ दस, और फिफ्टी फाइव और फोर्टी फाइव का हंड्रेड हो गया तो ये पॉइंट में है तो वन, तो चार सौ ग्यारह। बस ये इस तरह से हमें क्वेश्चंस को लिखना नहीं है, फटाफट इसी तरह से करना है। और सारे स्क्वायर कम से कम पचास तक के स्क्वायर और पचास तक की क्यूब और टेबल्स हमको याद कर लेना है ताकि स्पीड आ सके हमारी। अब ये जो है इसको मैं खोल के लिख के दिखा दूँगी, पर आपको माइंड में ही करना है। इस तरह से हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ तीन चौबीस, पाँच तीन पंद्रह, एक सौ पचास। और ये जो है चौदह का क्यूब जो होता है ये इधर आके टू सेवन फोर फोर, तो यहाँ से हमको मिल जाएगा फोर, तो ये one two seven four four, तो वन फिफ्टी प्लस फोर, तो फोर और फोर एट, फोर और फाइव नाइन, सेवन और वन एट और टू, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा टू एट नाइन एट। इसी तरह से आपको जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चंस करने हैं और सारे स्क्वायर और आप क्यूब्स याद कर लीजिए जिससे आपकी स्पीड आए। अब जो ये फाइव ट्वेंटी नाइन होता है ये क्या कहते हैं ट्वेंटी थ्री का, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर होता है। और ये फाइव ज़ीरो फोर वन जो होता है अगर हम देखें तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन मतलब सत्तर, तो सत्तर का फोर्टी नाइन हंड्रेड सत्तर का होगा तो ये सेवेंटी वन का हमारा हो जाएगा।
स्क्वायर और इधर से ये इधर आकर ये प्लस हो जाएगा। ये फाइव सेवेंटी सिक्स जो होता है ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है। अब ये जो है ट्वेंटी थ्री से कट जाएगा तो सत्य सौ ट्वेंटी थ्री सेवेंटी टू की बारी में ये कट जाएगा। आपको पहाड़े भी याद रखने हैं। और ये हमारा आंसर हो जाएगा एक seventy two minus seventy one तो ये हमारा पच्चीस आंसर हो जाएगा इसका। इतनी जल्दी ही आपको एग्ज़ाम में करना है। तो फाइव फोर एट वन ये ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होता है प्लस फाइव एट नाइन और ये थर्टी वन का होता है। अगर हम थर्टी वन को टू से करेंगे तो छः सौ बीस आएगा, यानी बीस होगा। तो अगर ये एक नौ आ रहा है, यहाँ कम है तो ये मतलब उन्नीस बारी में कट जाएगा इकतीस से। एक उनतीस उन्नीस बारी में कटेगा, क्योंकि अगर इकतीस को आप ध्यान से देखेंगे, दो बार करेंगे तो छः सौ बीस मिलेगा। तो छः सौ बीस फाइव एटी नाइन से बड़ा है तो बीस मतलब ये और यहाँ लास्ट में नाइन है तो मतलब कि हमको यहाँ पर उन्नीस से ये कट जाएगा। ऐसे भी आप दिमाग लगा सकते हैं और ये पूरा पूरा कट जाएगा ट्वेंटी सेवन टू ज़ा और ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा टू ज़ीरो थ्री। तो अब ये हमारा two zero three plus nineteen तो ये हमारा नौ और बारह और दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। इतनी जल्दी ही आपको एग्ज़ाम में करना है, इसलिए आप लोग सारे स्क्वायर, क्यूब्स और टेबल्स याद कर लीजिए। बीस बीस, पंद्रह पंद्रह सेकंड में आपको ये क्वेश्चंस उड़ाने हैं सारे। अब देखिए, अगर बारह पंजे छः साठ तो छः सौ और बारह निम्मे एक सौ आठ तो ये सात सौ आठ हो जाएगा। और ये हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस, दो सौ साठ और तेरह दूनी छब्बीस तो टू एटी सिक्स हो जाएगा ये, प्लस चौदह अट्ठे ये हमारा हो जाएगा पूरा वन टू वन एट। और यहाँ पर हमारा माइनस नाइनटीन का जो है क्यूब है सिक्स एट फाइव नाइन। और ये इधर आके थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो अब ये सिक्स एट फाइव नाइन में से हम ये ये आपको ऐसे लिख के कैलकुलेट नहीं करना। आठ आठ छः चौदह, ऐसे आपको डायरेक्ट कैलकुलेट करना है। आठ आठ सोलह और छः बाईस बाईस का कैरी हुआ दो तो ये हमारा पूरा हो जाएगा टू टू वन टू। ये माइनस करेंगे आप।
तो ये आपको ऐसे जोड़ना है, देखिए आठ आठ सोलह, छः, बाईस का दो, एक कैरी हो जाएगा। फिर ये आप जुड़ेगा आठ और एक नौ और नौ और दस, ग्यारह का एक हासिल लगा दो हासिल लगा एक। और ये फिर हमारा इधर जुड़ जाएगा सात, दो, नौ, दस, ग्यारह और एक बारह और एक कैरी दो। तो ये हो जाएगा आपका टू ज़ीरो टू। अब ये माइनस कर दीजिए तो ये हो जाएगा नौ में से दो गया सात, पाँच में से एक गया चार, आठ में से दो गया छः और छः में से दो गया चार। अब इसको तीन से डिवाइड कीजिए, तीन एक कम तीन तीन पच्चे पंद्रह और तीन चौक बारह और तीन निम सत्ताईस। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा वन फाइव फोर नाइन। आपको इतनी जल्दी ही एग्ज़ाम में कैलकुलेट करना है। अगर आप ऐसे लिखेंगे तो उससे भी आपका दस सेकंड, पंद्रह सेकंड एक्स्ट्रा लग जाएगा तो वो बच जाएगा। वो आगे आपको जो अर्थमेटिक के क्वेश्चंस, डीआई वगैरह आता है, उसमें काम आ जाएगा। तो इसलिए आपको स्क्रीन से देखकर पहले क्वेश्चन उतारना नहीं है, डायरेक्ट सोल्यूशन करना है। जैसे मैंने किया बारह पंजे साठ तो एक इसका एक ज़ीरो लग जाएगा, फिर बारह निम्मे एक सौ आठ तो दोनों जोड़ दिए तो एक सौ सात सौ आठ हो गए। इस तरह से आपको कैलकुलेट करना है। जितनी जल्दी आप लोग स्पीड लेकर आएँगे एग्ज़ाम में उतना आ, काम होगा। तो इसलिए आपको सारे स्क्वायर्स, पचास तक के स्क्वायर, पचास तक के क्यूब और पचास तक की टेबल आपको याद करनी है ताकि आपको इजी हो जाए कैलकुलेशन। और मेरे चैनल पर मैंने कुछ कैलकुलेशन के ईजिली ट्रिक्स डाले हुए हैं, तो आप वो लोग, आप वो भी देख लीजिए, जिससे आपको ये कैलकुलेशन करना आसान हो जाए। अगर अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए।